दवश्कार मैं हूँ सूख्रती ईरोईजेटर जी और बोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है बवासीर जिसे अंग्रेजी में पाइल्स कहा जाता है ये एक बहुती खतरनाक रोग है पाइल्स एक ऐसी बिमारी है जिसमें बैठना तक मुश्किल हो जाता है बवासीर दो तरह की होती है एकांतरिक बवासीर और दूसरी बाहरी बवासी ये बीमारी इतनी खतरनाक है कि आखर वक्त में कैंसर का रूप भी धारन कर सकती है ये बीमारी एक बार ठीक होने के बाद दोबारा फिर से हो सकती है ऐसे में बवासीर से ग्रस्त लोगों को अपने खान पान पर बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। तो बात आती है कि बवासीर में क्या खाना चाहिए और किन चीजों से परहेज करना चाहिए। Health experts की माने तो बवासीर की समस्या होने पर व्यक्ति को मसालेदार भोजन का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए Spicy food ना सर्फ सूजन बल्की दर्द को भी बढ़ाने का काम करता है बहतर होगा कि आप कम मिर्च मसाले वाले food की तरफ स्विच करें आपको शायद पता नहीं होगा लेकिन बहुत जादा चीज का सेवन भी आपकी परशानी को बढ़ा सकता है Health experts कहते हैं कि कभी-कभी cheese sandwich या फिज़ा का सेवन करना आपके लिए नुकसान देख नहीं होगा लेकिन बहुत जादा चीज का सेवन करने से बचना चाहिए अगर आप non-vegetarian हैं तो मीट का सेवन भी आपकी बवासीर की परशानी को बढ़ा सकता है खासतोर से red meat को digest करना इतना आसान नहीं होता Health experts के मताबिक अगर आप अपने मल में खून देख रहे हैं और लगातार कब्ज महसूस करते हैं तो कुछ वक्त के लिए शाकाहारी भोजन की तरफ स्विच करें बहुत से लोगों के पास इतना वक्त नहीं होता कि वो किचिन में लंबा वक्त बिता सकें ऐसे में अधिकतर लोग packaged या processed food का सेवन करते हैं चिकित्सकों के मताबिक अगर आपको बवासीर की समस्या है तो आपको processed food से बचना चाहिए वहीं कैफीन का जातर सेवन भी बवासीर रोग्यों के लिए उचित नहीं माना गया है डॉक्टरों के मताबिक कैफीन पेट की जलन और निर्जली करण की वज़ा बनता है इसलिए अगर आपको दिन में 4-6 कप चाय कॉफी पीने की आदत है तो बहतर होगा कि आप अपनी regular चाय को green tea से switch करें उमेद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले